Hello everyone, welcome back. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं क्रैंक निकोलस मेथड के बारे में। देखिए, क्रैंक निकोलस और Bender Schmidt method similar method है, ठीक। सिर्फ लिटिल बिट डिफरेंस है, क्या है कि हम लोग जहाँ वहाँ पे के की वैल्यू निकालते थे तो वहाँ पे के का फॉर्मूला जो होता था A H square by two होता था, बट यहाँ पे उसका फॉर्मूला डिफरेंस है। और जब हम लोग शॉर्ट ट्रिक अपना, अपनाते थे ब्लेंडर स्मिथ को निकालने के लिए, टेबल्स को फिल करने के लिए, तो उसमें हम लोग दो वैल्यू को लेते थे, बट यहाँ पे हम लोग जो वैल्यू लेंगे वो है फोर वैल्यू को एक साथ लेंगे। अब वो कैसे करेंगे वो देखते हैं। सबसे पहले क्रैंक निकोलस में हमको एक फंक्शन गिवन होगा, फंक्शन जो होगा वो होगा D square D square U upon D X square minus A D U upon D T equal to zero, यानी कि यहाँ से हमको ए की वैल्यू निकल आएगी, ठीक। यहाँ से हमको ए की वैल्यू पता चल जाएगी, यहाँ पे जो फंक-, जो फंक्शन में गिवन होगा, ठीक, जो इक्वेशन में गिवन होगा, तो यहाँ से हमको पता चल जाएगा कि ए की वैल्यू हमारी क्या है, ठीक। नाउ उसके बाद हमको पता होगा हमको के की वैल्यू निकालनी होगी, ठीक। अगर हम ब्लेंडर स्मिथ की बात करें तो वहाँ पे के की वैल्यू कैसे निकालते थे, A H square by two से, ठीक। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे हम जो निकालेंगे वो है ए एच स्क्वायर से, हम लोग डिवाइड बाय टू नहीं करेंगे, ठीक। अब यहाँ पे तो हमको यहाँ से के की वैल्यू निकाल आएगी, ठीक। अब वही माइंड में आता है कि एच की वैल्यू कहाँ से लेंगे। देखिए एच की वैल्यू ऑलरेडी हम लोग के पास क्वेश्चन में गिवन होगी, या क्वेश्चन में गिवन होगी वन टू कुछ भी गिवन हो सकती है, या हम लोग उसको एज्यूम करेंगे, ठीक, एच की वैल्यू गिवन करेंगे, ठीक। और हम लोग को ए पता ही होगा क्योंकि यहाँ से हमको ए मिल जाएगा, एच की वैल्यू हम लोग एज्यूम कर लेंगे या क्वेश्चन में गिवन होगा, और इसको इसकी हेल्प से हमको क्या निकल के आ जाएगी, के की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से, ठीक। अब के की वैल्यू मिल गई तो हमको क्वेश्चन में कुछ और भी चीज़ें गिवन होगी। क्या क्या गिवन होगी हमको, सबसे पहले एक गिवन होगा वैल्यू एक्स कॉमा टी की वैल्यू गिवन होगी, या तो देखिए तीन कंडीशन गिवन होगी, ठीक, या तो दो कंडीशन गिवन होगी, एक बाउंड्री कंडीशन गिवन होगी। क्या क्या होगी, एक्स कॉमा टी गिवन होगा, या तो एक्स फिक्स होगा या एक्स फिक्स नहीं होगा, यानी कि या तो एक्स की वैल्यू जीरो होगी, टी फिक्स नहीं होगा, ठीक, या तो टी फिक्स हो, एक्स फिक्स होगा और टी की वैल्यू गिवन होगी, ठीक, इस तरह हो सकती है। और एक होगी आपके पास बाउंड्री कंडीशन गिवन है, यानी कि कुछ भी दे सकते हैं, यानी कि यहाँ पे आ, ये तो x की वैल्यू को फिक्स कर सकते हैं या t की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर सकते हैं। उसके साथ एक कोई आपको यहाँ पे फंक्शन गिवन होगा, यानी कि जैसे कि x comma four comma x या कुछ भी फंक्शन गिवन हो, इसकी हेल्प से आप वैल्यू जो बाकी वैल्यू होंगी टेबल के लिए वो आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पे एक माइंड में क्वेश्चन अराइज होता है कि x और t जो बन गया, अब जो टेबल जो बनेगी वो क्या होगी। जैसे ब्लेंडर स्मिथ में था कि ऊपर वाले पार्ट को एच इंटरवल बोलते थे, इधर वाले पार्ट को के इंटरवल बोलते थे। इसको डिवाइड करेंगे, ये एक्स पार्ट होता था, ये टी पार्ट होता था। सेम इसी तरह यहाँ पे होगा, तो एक्स इंटरवल जो होगा h equal to x interval और k equal to t interval.
ठीक, अब यहाँ पे एक्स और, और एक्स कहाँ से कहाँ से कहाँ से स्टार्ट होगा, कहाँ तक जाएगा, वो आपको कंडीशन बताएंगे, यानी कि इस टाइप की जो कंडीशन होगी यहाँ पे आपको बताया जा, आपको देख के भी आप समझ सकते हैं कि एक्स कहाँ से स्टार्ट होगा, एक्स कहाँ तक जाएगा। ठीक, और आपको क्वेश्चन में ये भी दे सकता हो, दे रखा होगा कि टी यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ तक जाएगा, या एंड पोजीशन दे सकता है कि टी जो होगा वो पाँच तक ही जाएगा, इनिशियल कंडीशन नहीं दी गिवन होगी। इनिशियल कंडीशन आपको इस टाइप से जो कंडीशन होगी, बाउंड्री कंडीशन और इनिशियल कंडीशन की हेल्प से आप वहां से टी की वैल्यू निकाल सकते हैं। इसी को बोलते हैं क्रैंक निकोलस मेथड। बट यहाँ पे एक और चीज है, आप लोग पूरा जो डेटा है, ठीक, टेबल फॉर्म में शॉर्ट ट्रिक से निकालेंगे। मैंने ऑलरेडी आपको बताया था ब्लेंडर स्मिथ में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा जाकर आप देख सकते हैं कि ये वाली पार्ट की जो वैल्यू है आप सबसे पहले इनिशियल कंडीशन से निकाल लेंगे, ये वाली पार्ट को भी इनिशियल कंडीशन से निकाल लेंगे, और ऊपर वाली पार्ट को किससे निकालेंगे, इस बाउंड्री कंडीशन से वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, ये बाउंड्री कंडीशन से निकल आएगी वैल्यू। ठीक, ये जो वैल्यू होगी ये इन दोनों जो वैल्यू कंडीशन से हैं, ठीक, इन इन दोनों वैल्यू से निकल आएंगी वैल्यू। ठीक, बाकी जो वैल्यू होंगी बीच की वैल्यू वो आप शॉर्ट ट्रिक से फिल करेंगे। ब्लेंडर स्मिथ के लिए शॉर्ट ट्रिक डिफरेंट थी, इसके लिए शॉर्ट ट्रिक क्या है, डिफरेंट है। इसमें क्या होगा कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे वैल्यू चार वैल्यू लेंगे। अब कौन से कौन से चार वैल्यू लेंगे वो समझते हैं। ठीक, अब यहाँ पे जो जो वैल्यू है वो एक माइंड में आपको क्वेश्चन अराइज होगा। ठीक, क्या होगा कि हम लोग कौन कौन सी वैल्यू यहाँ पे पिक करेंगे हम लोग इन वैल्यू को फाइंड करने के लिए। ठीक, उसके लिए सबसे पहले जो शॉर्ट ट्रिक है वो है ए बी और ये हमारा आएगा ई। ब्लेंडर स्मिथ तक, ब्लेंडर स्मिथ में क्या था, यहां तक तो सेम था, ठीक, बट हम लोग जो क्रैंक निकोलस मेथड में इसके बगल वाला भी लेंगे, यानी कि ये सी वाले वैल्यू भी लेंगे और ये डी वैल्यू वैल्यू भी लेंगे। लेने के बाद हम लोग A plus B plus C plus D divided by four कर देंगे, तो हमारी किसकी वैल्यू आ जाएगी, ई की वैल्यू आ जाएगी, यानी कि इस पार्ट की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी सेम, यानी कि ये ऊपर वाला लेंगे, सॉरी, यानी कि हम लोग ये ये वाली वैल्यू लेंगे, ये वाली ले लेंगे, ये वाली ले लेंगे, ये वाली लेंगे, इस पार्ट की वैल्यू आ जाएगी। सेम इसके लिए करेंगे हम लोग, इसके लिए क्या करेंगे, ये वाली लेंगे, ये वाली लेंगे, ये वाली लेंगे, ये वाली लेंगे, तो इसके लिए हमारी वैल्यू आ जाएंगी। सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई करना जैसे ब्लेंडर स्मिथ में करना है, सिर्फ सिंपल क्या है, सिर्फ क्या इसमें चेंज है क्रैंक निकोलस में और ब्लेंडर स्मिथ में। क्रैंक निकोलस में जो के की वैल्यू निकालेंगे वो होगी, उसका जो फॉर्मूला होगा K equal to A H square, ठीक, और शॉर्ट ट्रिक से बाकी टेबल की जो डेटा निकालेंगे उसमें चार वैल्यू लेंगे, यानी कि ए बी सी डी, और डिवाइड किससे करेंगे, फोर से, हमारे यहाँ की वैल्यू निकाल आएगी। सिर्फ इतना सा ही डिफरेंस है क्रैंक निकोलस में और ब्लेंडर स्मिथ में। Thank you everyone, next video में हम लोग इस पे क्वेश्चन करेंगे। Thank you everyone.